चंद्रू और दस दिन में कौन से राज खुल जाएँगे?
मैं चाहता हूं उस मासूम आदिवासी औरत को इंसाफ मिले। कोर्ट इंसाफ नहीं करेगी तो मैं सड़क पर उतरूँगा। सिर्फ़ कानून ही मेरा हथियार है। That's all.
तो भाई लोग, कैसे हो आप सब? स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने चैनल Filmy Box Office पर। बात करने वाले हैं आज इस वीडियो में एक बार फिर Suriya की मोस्ट अवेटेड फ़िल्म Jai Bhim को लेकर, जो कि एक रियल स्टोरी पर बेस्ड है और कवर करती है एक ऐसा इवेंट जो कि हर कॉमन बंदे के, बोलते हैं ना आम इंसान, उसका तो दिल दहला देगा। जी हाँ, वास्तव में बहुत ज़्यादा इमोशनल अत्याचार हुआ है उन ट्राइबल्स के साथ जो इसमें दिखाए गए हैं। और गाइस इसमें तो आपको बता दूँ एक इवेंट कवर किया है, न जाने कितने ट्राइबल्स के साथ बे, बेगुनाहों के साथ अत्याचार हुआ था उस वक्त। 1995 का इवेंट कवर किया गया है इस फिल्म के अंदर, संगनी वाला। वेल, बात करें फिल्म को लेकर तो फिल्म में लीडिंग कास्ट में नजर आ रहे हैं Suriya और प्रकाश राज, और न जाने कितने लोग इनके अलावा सपोर्टिंग कास्ट में नजर आ रहे हैं। फिल्म का बजट है गाइस एस्टिमेट 20 करोड़ रुपए, जो कि खुद पब्लिक कमेंट करके बता रही है। मैं कुछ नहीं बोल रहा हूँ बजट के बारे में, मैं सिर्फ कलेक्शन बताता हूँ, वो भी एस्टिमेट। अगर बात करें फिल्म के गाइस डायरेक्शन को लेकर तो डायरेक्शन दिया है टी जे ज्ञानवेल ने और प्रोड्यूस किया है खुद Suriya ने और इनकी वाइफ ज्योतिका ने। और ये फिल्म रिलीज़ हुई है जाने माने O T T platform Amazon Prime पर। गाइस आपको बता दूँ जो फिल्म है Jai Bhim, आज इस फिल्म को रिलीज़ हुए ओ टी टी यानी कि अमेजॉन प्राइम पर 10 दिन पूरे हो चुके हैं और फिल्म के कलेक्शन में ड्रॉप आ रहा है, लेकिन गाइस ना के बराबर। और ये फिल्म आज भी काफ़ी अच्छा होल्ड बनाए हुए है और कलेक्शन कर रही है कम से कम गाइस 10 करोड़ रुपए का, जो कि अपने आप में बहुत बेहतरीन कलेक्शन है। और 10 दिन पूरे होते होते जो उसका कलेक्शन आ चुका है अभी तक वो हो गया गाइस कम से कम 155 करोड़ प्लस। यानी कि गाइस कुल मिला के बात इतनी है कि इस फिल्म को ना सुपर डुपर हिट ब्लॉकबस्टर का वर्डिक्ट मिल चुका है, जो कि अपने आप में बहुत बड़ी बात है। और अब पब्लिक की जो डिमांड है इस फिल्म को लेकर वो ये है कि इस फिल्म को ऑस्कर मिलना चाहिए। वेल, आपकी इस चीज़ को लेकर क्या है राय कमेंट सेक्शन में बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आई हो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करना। Thank you for watching, keep supporting.